हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत प्यारी सी रेसिपी, बहुत ही यूनिक सी रेसिपी। आज बनाएंगे हम अंडे की रेसिपी। तो आज बनने वाले हैं निशा की रसोई में अंडा कोरमा। अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel Faiz Ansari Nisha rasoi. YouTube family, कैसे हैं आप सब? दुआ करती हूँ आप सब खैरियत से हों। आपके अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है, दिल से स्वागत अपने सभी यूट्यूब फैमिली का। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ anda korma recipe. माशाल्लाह ये ज़बरदस्त रेसिपी है और देखते ही आपका मन करेगा इसे बनाने के लिए। तो चलते हैं और बनाना स्टार्ट करते हैं, देखते हैं यहाँ पे हमें क्या क्या सामान की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर कम ज़्यादा अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं छः अंडों से बना रही हूँ, आप चाहें तो अपने हिसाब से रख सकें, कम या फिर ज़्यादा। अब हमें एक फोक लेना है और यानी कि कांटे वाले चम्मच से इसके अंदर कम से कम एक एक इंच तक हमें इसके अंदर होल्स कर लेने हैं। तो इससे क्या होगा, बहुत अच्छा जो हम मसाला इसको कोट करेंगे ना, बहुत अच्छे से इसके अंदर कोटिंग भी होगी और माशाल्लाह इसके अंदर फ्लेवर भी बहुत प्यारा आएगा। तो आप देख सकते हैं मैं कितने अंदर तक डाल रही हूँ इस फोक को, बहुत अंदर तक जा रहा है, एक इंच से भी ज़्यादा जा रहा है। तो यहाँ पर ये करना प्रोसेस बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ मैंने छः अंडे में पूरे में कर लिया। यहाँ पर ले रही हूँ थोड़ी सी पिसी हुई मिर्चें। तो यहाँ पर थोड़ी सी हमें मिर्चें डालनी है, तीन से चार पिंच समझ लीजिए। और यहाँ पर तीन से चार पिंच ली है मैंने हल्दी और यहाँ पर डाल रही हूँ थोड़ा सा तीन से चार पिंच नमक। तो इन सब चीज़ों को, तीनों चीज़ें डाली हमने, हल्दी, मिर्च और अपनी नमक। तो इसको अच्छे से मिला लेंगे, कोट कर लेंगे अपने अंडे के अंदर। तो देखिए कितना प्यारा सा कलर आ जाएगा और जब हम इसे फ्राई करेंगे तो बड़ा अच्छा सा कलर आएगा। तो देखिए इस तरह मैंने सारा जो मसाला था अच्छे से इसे कोट कर लिया है। अब ये फ्राई के लिए बिल्कुल रेडी हैं। तो इस तरह कोट करके हम फ्राई करेंगे तो माशाल्लाह कलर भी प्यारा आएगा और अंडे भी हमारे चटपटे एकदम स्पाइसी बनेंगे। तो यहाँ पर अच्छे से मैंने ऑयल को गर्म कर लिया है और गर्म ऑयल के अंदर डालेंगे। ठंडा ऑयल में डाला तो हमारे अंडे नीचे पैन के अंदर चिपक जाते हैं, तो इस चीज़ का बहुत अच्छे से ध्यान रखें। काफ़ी लोगों की शिकायत होती है कि हमारे अंडे पैन के अंदर चिपक जाते हैं। तो वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, मेरे यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बन जाएं। तो प्लीज़ और हाँ, बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल मत भूलना ताकि मेरी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो निशा को सपोर्ट कर, करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया एंड thank you. तो देखिए बातों बातों में हमारे अंडे अच्छे से फ्राई हो गए हैं और माशाल्लाह प्यारा सा कलर भी लेकर आ गए। और आप देख सकते हैं इसके अंदर कोई भी तले में हमारा अंडा नहीं लगा। तो यहाँ पर आ जाते हैं कुछ अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ, जहाँ की हमने लिए हैं कुछ मसाले, प्याज। खड़े मसालों से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ हम खड़े मसाले और पीसे मसाले दोनों डालेंगे। तेज़पात का पत्ता लिया है एक, तीन से चार लौंगें, तीन से चार काली मिर्चें, दो वाइट इलायची, एक बड़ी इलायची, दालचीनी, जावित्री। हम यहाँ खड़े मसाले तो कम ही रखेंगे क्योंकि यहाँ पर हम पिसा मसाले यूज़ करेंगे। दही ले ली है मैंने, वन कप दही है और यहाँ पर मैंने ले लिया वन टेबल स्पून लहसुन का, वन टेबल स्पून अदरक का। तो दोनों की क्वांटिटी यहाँ मैंने सेम रखी है। और दस से बारह ले लिए हैं मैंने काजू, तो काजू ज़रूर डालें, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और दो मैंने साइज़, दो बड़े साइज़ की प्याज है जिसको मैंने बारीकली रफली चॉप कर लिया है। तो यहाँ पर हमारा ये पूरा सामान रेडी है। अब आ जाते हैं अपने ड्राई मसालों की तरफ। तो हमारे ड्राई मसाले हैं, यहाँ है हमारा धनिया पिसा हुआ, तो यहाँ पर मैंने लिया है तीन टेबल भरकर, और यहाँ लिया है टू टी स्पून मिर्च का पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। हल्दी वैसे कम डलती है लेकिन कौरमे में मैं फिर भी डालूंगी। और यहाँ दो पिंच लिया है मैंने गरम मसाला, दो पिंच लिया है काली मिर्च का पाउडर और हाफ टी स्पून लिया है भुना कुटा ज़ीरा। और नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से रखें, फिर भी मैं आपको बता दूं मैंने यहाँ वन एंड हाफ यानी कि डेढ़ स्पून लिए है नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से रख सकते हैं और मिर्चें भी। और यहाँ जैसे मैं आपको बता दूँ मैंने गरम मसाला यहाँ दो दो पिंच इसलिए लिया है क्योंकि यहाँ मैं खड़े मसाले भी यूज़ कर रही हूँ। अब डाल देते हैं यहाँ पर कम से कम एक कप रिफाइंड ऑयल, तो आपको कोई भी कुकिंग ऑयल में बना सकते हैं। अब इसके अंदर डाल देंगे प्याज, जिसको हमें लाइट ब्राउन करनी है, डार्क ब्राउन नहीं करनी। तो इसे लाइट ब्राउन कर लेंगे और अच्छे से इसे फ्राई करके जब ये हमारी फ्राई हो जाएगी, जो हमारे काजू थे, जो हमने दस से बारह काजू लिए थे, वो काजू और हमारी जो दही थी, हम उसको तीनों को एक साथ ग्राइंड कर लेंगे मिक्सर जार के अंदर। इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। तो यानी काजू, प्याज और हमारी दही तीनों को एक साथ हमें ग्राइंड कर लेना है। तो दही जैसे मैंने आपको बताया एक कप है, अगर आपकी खट्टी है ज़्यादा दही तो आप उसको थोड़ी क्वांटिटी दही की कम कर दें, अगर मीठी दही है तो आप यहाँ पर एक कप ले सकते हैं। अब डायरेक्टली डाल रही हूँ मैं उसी मिक्सर जार के अंदर जिसके अंदर हमें इसे अच्छे से ग्राइंड करना है। तो यहाँ मैंने मिक्सर जार के अंदर डाल दी है। अब यहाँ काजू, दही तीनों को साथ में ही ग्राइंड करना है। यहाँ पानी की आपको ज़रूरत लगे तो डालें, वरना तो आपको पानी डालने की यहाँ कोई ज़रूरत नहीं है। तो देखिए यहाँ पर जो हमारा ऑयल बचा था उसी ऑयल के अंदर डाल देंगे हम अपने खड़े मसाले। और गैस का फ्लेम फ़िलहाल मैंने बंद कर दिया था, अब मैं ऑन कर रही हूँ। तो देखिए यहाँ पर अच्छे से खुशबू आने तक अपने मसालों को, खड़े मसालों को फ्राई करेंगे। जब हमारे खड़े मसालों के अंदर से प्यारी सी खुशबू आने लगेगी तब हम इसके अंदर डालेंगे हम लहसुन का पेस्ट और अदरक का पेस्ट। तो मैं आपको बता दूँ वन टीस्पून लिया मैंने लहसुन का पेस्ट, वन टीस्पून लिया अदरक का पेस्ट, दोनों की क्वांटिटी यहाँ मैंने सेम ही रखी थी। और लहसुन अदरक को पहले से ही भूनेंगे ताकि जो उसकी कच्चेपन की स्मेल होती है वो निकल जाए, फिर प्यारी सी इसके अंदर से खुशबू आने लगती है। तो लहसुन अदरक को हमेशा अलग से भूनें तो माशाल्लाह बहुत ही प्यारी खुशबू आती है और बहुत ही यम्मी बनती है हमारी जो भी हम सब्ज़ी बनाएं या फिर कौरमा बनाएं। अब जो हमने सब कुछ पीछा पीसा था सॉरी, यानी कि प्याज और दही और यहाँ पर हमारे काजू का जो पेस्ट सब तैयार हो गया है वो मैंने डाल दिया। अब यहाँ थोड़ा सा पानी मैंने और ले लिया तो हमारा जो जाल था वो भी साफ़ हो गया और हमारा कोई भी इसके अंदर सामान बेकार नहीं जाएगा। तो यहाँ पर अच्छे से डाल के और इसे चला लेते हैं और लो टू मीडियम फ्लेम पर ही हमें भूनना है। तो गैस का फ्लेम यहाँ पे आपको लो रखना है, हाई फ्लेम बिल्कुल नहीं करना। इसमें फड़फड़ करके ऊपर आता है, लेकिन इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखें। अब डाल देते हैं अपने ड्राई मसाले। तो यहाँ मैंने सारे ड्राई मसाले इसके अंदर डाल दिए हैं और अच्छे से गैस का फ्लेम फिर भी हमें लो ही रखना है। ये प्रोसेस हमें लास्ट तक करना है जब तक हमारा मसाला भुन ना जाए।
तो देखिए मैंने गैस का फ्लेम लो कर रखा है। अब हमारा अच्छे से भुनने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो यहाँ पर हमें क्या करना है, इसको लीड लगा के कर देते हैं पाँच से छः मिनट के लिए कवर। चार मिनट में भी हो सकता है। तो देखिए यहाँ पर मेरे तीन से चार मिनट लगे हैं और माशाल्लाह अच्छे से हमारा मसाला भुन चुका है। अब इसके अंदर हम डाल देंगे अपने मसाले, तो जो ऑयल वगैरह वो भी इसी के साथ में डाल देंगे जिसमें अपने अपने अंडे फ्राई करे थे, क्योंकि इसके अंदर बड़ी प्यारी सी खुशबू आ रही होगी इस हमारे ऑयल के अंदर। तो और इसके अंदर आपको ज़्यादा थिक लग रहा है तो यहाँ आप पानी थोड़ा बहुत ऐड कर सकते हैं, वरना तो आप ऐसे ही जैसे आपको पसंद हो, कितना आपको इसकी ग्रेवी रखनी है और कितनी नहीं रखनी वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो देखिए यहाँ पर मैंने दो मिनट लीड लगा ले पका लिया था। अंडे डालने के बाद दो से तीन ड्रॉप मैं डाल रही हूँ यहाँ केवड़े की, ताकि बड़ी प्यारी सी खुशबू आए। कोई कह ही नहीं सकता ये देगी सालन है या फिर आपने घर में खुद बनाया है या बाज़ार से मंगाया है। माशाल्लाह बहुत ही गज़ब की बनी है रेसिपी, बहुत ही यम्मी बनी है माशाल्लाह से। एक बार ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करें तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो अंडे हर तरह से बना के खाते हैं, अगर क्या आपने इस तरह से बना के खा लिया तो मेरी गारंटी है आपको बहुत पसंद आएगा, घर में सभी को पसंद आएगा और इसमें छोटे बड़े इसे सभी पसंद करते हैं, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो अब इसे निकाल लेते हैं अपनी प्लेट के अंदर, डिश के अंदर, जिसके अंदर आप करना चाहें उसमें कर लेते हैं इसे टेक आउट। तो देखिए यहाँ पर मैं इसे निकाल रही हूँ सीविंग बॉल के अंदर, यानी कि डिश के अंदर, और माशाल्लाह बड़ी प्यारी सी खुशबू आ रही है मेरी रसोई के अंदर। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड कमेंट करना बिल्कुल ना भूलना। और बहुत बहुत शुक्रिया एंड thank you video को फुल वॉच करने के लिए, वीडियो पे बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अपने शहर का अपना प्यारा सा नाम ज़रूर डालें ताकि मैं आपको शुक्रिया एंड thank you बोल सकूं। तो फिर मिलेंगे, अल्लाह हाफिज़।